भगवान करे कभी हॉस्पिटल की ज़रूरत ना पड़े, लेकिन अगर पड़े तो रंजीत होटल के पीछे दादाजी मल्टी स्पेशलिटी हॉस्पिटल के सभी डॉक्टर आपकी 24 घंटे सेवा करने के लिए तैयार हैं।
आज दैनिक भास्कर के पत्रकार हरीश खंडेलवाल जी को नगर पालिका अध्यक्ष पुत्र अजय वर्मा और मुकेश वर्मा और विनय वर्मा द्वारा जान से मारने की कोशिश की गई। सभी पत्रकार बंधुओं से निवेदन है कि आप लोग इकट्ठा हों और मीडिया साथी पर जो गोली करने, गोली मारने का प्रयास करें, वो तय करें।
सुना आपने, दैनिक भास्कर के पत्रकार हरीश खंडेलवाल पर हुआ जानलेवा हमला और ये जो हमला हुआ है ये मध्य प्रदेश के खंडवा के हरसूद विधानसभा क्षेत्र के अंतर्गत आने वाले हरसूद नगर में हुआ है। हरसूद में दैनिक भास्कर के एक कार्यकर्ता के रूप में, संवाददाता के रूप में काम करने वाले हरीश खंडेलवाल ने शिकायत में बताया कि वो एक समाचार पत्र जो दैनिक भास्कर है उसके संवाददाता है। पार्षद रानी बोरासी ने नगर पंचायत अध्यक्ष के संबंध में शिकायत की थी। हैंडपंप पर कब्जा कर मोटर पंप डाल दी गई और निजी उपयोग होने लगा, जिस पर उन्होंने दैनिक समाचार पत्र में खबर प्रकाशित की थी, जिसके कारण नगर पंचायत अध्यक्ष मुकेश वर्मा के बेटे विनय वर्मा ने मुझसे रंजिश रखकर सोशल मीडिया पर धमकी भी दी थी। शनिवार को शाम करीब सात बजकर पंद्रह मिनट पर जब वो अपने रिश्तेदार जो कमल खंडेलवाल हैं और भाजपा के नेता भी हैं, दुकान पर वो बैठे हुए थे, तब अजय, विनय और तुषार आए और गालियां देते हुए दुकान में घुस आए। अजय वर्मा के पास देसी कट्टा था, विनय के हाथ में चाकू और तुषार के हाथ में पाइप था। आने से पहले अजय ने मुझे मारने के लिए देसी कट्टे से फायर किए। जैसे ही वो आया, आते ही उसने फायर कर दिया, लेकिन फायर नहीं हो पाया। तब अजय से अजय ने अपने हाथ में पहने हुए लोहे के पंच से मेरे चेहरे पर मारा। तीनों ने मिलकर मेरे साथ मारपीट की, लोहे की रॉड से मुझे पीटा, चाकू मारने की कोशिश की गई, गोली चलाने की कोशिश की गई। इस तरह की शिकायतें कमल खंडेलवाल ने पुलिस को लिखित में की हैं। कमल खंडेलवाल की दुकान में भी तोड़फोड़ की गई है, जिससे दुकान में काफी नुकसान हुआ। मारपीट में शरीर के कई हिस्सों में चोट भी लगी है और निशान भी दिखाई दे रहे हैं। इधर हरसूद पुलिस ने तीनों आरोपियों पर केस दर्ज कर लिया है। दो आरोपी भाइयों का पिता मुकेश वर्मा नगर परिषद अध्यक्ष और कांग्रेस का नेता है, ऐसा जो पत्रकार है उसके द्वारा कहा गया। डॉक्टरों के मुताबिक हरसूद में प्राथमिक उपचार किया गया। घाव गहरे होने के कारण पत्रकार को खंडवा रेफर किया गया है। घटना के बाद नगरवासियों में काफी आक्रोश है। व्यापारिक संगठनों ने रविवार को बाजार बंद का ऐलान भी किया है। और ये जो घटना है ये आज शाम की है, कुछ समय पहले की।
जो नगरवासी हैं और भाजपा के कार्यकर्ता हैं, नेता हैं, उन्होंने हरसूद थाने में घेराव भी कर दिया। पुलिस ने इस मामले में तत्काल कार्रवाई करते हुए तीनों आरोपियों पर अपराध दर्ज कर लिया है।
Shri Dadaji institute of technology and science में हिंदी एवं इंग्लिश दोनों लैंग्वेज में सभी स्ट्रीम में BTech, MTech, MCA, MBA degree वो भी एमपी की बेस्ट फैकल्टी के साथ उपलब्ध है। एडमिशन एवं काउंसलिंग के लिए संपर्क करें अथवा इंदौर रोड पर कॉलेज में विजिट भी कर सकते हैं।